आप सभी को IIMT media की ओर से विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, मैं हर्ष और आप देख रहे हैं news live. देश में धूमधाम से मनाई जा रही विजयदशमी असत्य पर सत्य की जीत का प्रतीक है पर्व।
देश में विजयदशमी का पर्व धूमधाम से मनाया जा रहा है। देश भर में विभिन्न स्थानों पर दशानन रावण के पुतले दहन किए जा रहे हैं। विजयदशमी का पर्व अश्विन माह की शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन भगवान राम ने रावण का वध किया था। इसे असत्य पर सत्य की विजय के रूप में जाना जाता है, इसलिए इस दशमी को विजयदशमी कहा जाता है। विजयदशमी का पर्व जीवन में सत्य के मार्ग पर चलने का संदेश देता है। माना जाता है कि रावण के वध और लंका विजय के प्रमाण स्वरूप श्री राम की सेना लंका की राख अपने साथ ले आई थी। इसी के चलते रावण के पुतले के दहन के बाद राख घर लाने की परंपरा शुरू हुई। इससे नकारात्मक शक्तियां घर में प्रवेश नहीं करती हैं। सनातन संस्कृति में दशहरा विजय और अत्यंत शुभता का प्रतीक है। महाराष्ट्र में सिलिंगड़ के नाम से इसे सामाजिक महोत्सव के रूप में मनाया जाता है।
इस बार दीपावली पर 24 लाख दीपों से जगमग होगी अयोध्या, फिर बनेगा नया विश्व रिकॉर्ड।
दीपावली पर इस बार भी अयोध्या में नया कीर्तिमान बनने वाला है। लगातार छठे वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए 11 नवंबर को लगभग 25,000 वॉलंटियर अयोध्या के 51 घाटों पर 24 लाख दिए जलाएंगे। इस आयोजन में करीब 1 लाख लीटर तेल का इस्तेमाल किया जाएगा। आयोजन को सफल बनाने के लिए अवध विश्वविद्यालय को नोडल एजेंसी के रूप में जिम्मेदारी दी गई है। माना जा रहा है कि इस बार दीपोत्सव पर करीब 3 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसमें वॉलंटियर्स के लिए दिए, टी शर्ट और स्नैक्स आदि पर खर्चा शामिल है। इसके साथ ही लेजर शो और ड्रोन शो के माध्यम से प्रभु श्री राम के जीवन चरित्र को प्रदर्शित किया जाएगा। वहीं बीते वर्ष दीपोत्सव पर अयोध्या के घाटों को 15.76 लाख दीपों से रोशन किया गया था।
पंजाब के सीएम भगवंत मान ने विपक्ष को खुली बहस की चुनौती दी, कहा खुद लगवाएंगे विपक्ष की कुर्सियां।
पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा कि वह आगामी 1 नवंबर को पंजाब को लेकर होने वाली खुली बहस में जरूर हिस्सा लेंगे, भले ही विपक्षी दलों के नेता इसमें शामिल हों या ना हो। भगवंत मान ने कहा कि मुख्य मुद्दा यह है कि पंजाब को किसने और कैसे लूटा, इस विषय पर बहस केंद्रित होगी। इस बहस से विपक्षी नेताओं को डर है कि कहीं उनकी पोल न खुल जाए, इसलिए अगर वो नहीं आए तो भी हम उनके लिए कुर्सी लगवाएंगे। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने आरोप लगाया कि विरोधी दलों के नेताओं की पंजाब को बर्बाद करने वालों के साथ साठगांठ थी, इस कारण वह खुली बहस में आने से बच रहे हैं। मुख्यमंत्री मान ने कहा है कि 1 नवंबर को बहस में सिर्फ SYL नहर के मुद्दे पर ही चर्चा नहीं करेंगे, बल्कि 1965 के बाद से पंजाब को लूटे जाने का हिसाब लिया जाएगा।
ब्रिटिश विश्वविद्यालय की नई पहल शुरू करेगी जादू टोना और तंत्र मंत्र की पढ़ाई।
दुनिया भर में जादू टोने और तंत्र मंत्र को लेकर तमाम तरह की मान्यताएं प्रचलित हैं, लेकिन विज्ञान इसे मान्यता नहीं देता है। लेकिन इस बीच ब्रिटेन की एक्सेटर यूनिवर्सिटी जादू टोने और तंत्र मंत्र का कोर्स शुरू करने जा रही है। यह शायद दुनिया की पहली यूनिवर्सिटी होगी जहां इस तरह की पढ़ाई शुरू हो रही है। एक्सेटर यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर एमिली सेलोवे के अनुसार जादू टोना और तंत्र विद्या में रुचि रखने वाले कई लोग इसे सीखना चाहते हैं। इसे देखते हुए विश्वविद्यालय पीजी कोर्स शुरू कर रहा है। 2 साल का यह कोर्स पूरा होने के बाद विद्यार्थियों को पीजी डिग्री दी जाएगी। यहाँ आश्चर्य की बात यह है कि सदियों से जिस देश के लोग तंत्र मंत्र और जादू टोने के लिए मजाक उड़ाया करते थे, वहाँ अब इसकी पढ़ाई होने जा रही है और तमाम समस्याओं का हल तलाशने का माध्यम बताया जा रहा है।
इंग्लैंड में मिला द्वितीय विश्व युद्ध का खुफिया बंकर, यहां होता था women's auxiliary air force base.
England के साउथ वेस्ट स्थित कार्निवाल काउंटी के पास पोट्री में एक अंडरग्राउंड सीक्रेट बंकर मिला है, जिसे दूसरे विश्व युद्ध का बताया जा रहा है। यह बंकर बहुत घनी झाड़ियों के बीच होने के कारण अब तक दुनिया की नज़र में नहीं आया था। कार्निवाल लाइव की रिपोर्ट के अनुसार जिस जगह यह खुफिया बंकर है, वहां कभी women's auxiliary air force base हुआ करता था और इसका इस्तेमाल दूसरे विश्व युद्ध के दौरान बेरेक, मेस आदि के लिए किया जाता था। अब इस जगह कॉस्ट लाइन हाउसिंग 22 बंगले बनाना चाहती है, जिसके लिए सफाई कराई जा रही थी। इस दौरान यह गुप्त बंकर नजर आया, जो कंक्रीट ब्लॉक से बना हुआ है।
समुद्री व्यापार में बढ़ेगी देश की हिस्सेदारी, दुनिया के बड़े कंटेनर शिप भी आ सकेंगे विझिंजम पोर्ट।
अडानी ग्रुप की ओर से विकसित और संचालित करने का विझिंजम पोर्ट देश का सबसे गहराई वाला पोर्ट बन गया है। अब तक दुनिया के कुछ बड़े कंटेनर शिप भारत नहीं आ पाते थे, क्योंकि इनके लिए पर्याप्त गहरे बंदरगाह नहीं थे। ये जहाज भारत के बजाय कोलंबो, दुबई या सिंगापुर पहुंचते थे, लेकिन अब से ये जहाज केरल के विझिंजम पोर्ट आ सकेंगे। विझिंजम पोर्ट से देश में कार्गो के लिए लॉजिस्टिक की लागत कम होगी और भारत को चीन के प्रभुता वाले अंतर्राष्ट्रीय समुद्री व्यापार का एक हिस्सा भी मिल सकेगा। यह पोर्ट भारतीय उद्योग के लिए मददगार होने के साथ केरल के डेवलपमेंट में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। विझिंजम पोर्ट बंदरगाह का टारगेट सालाना 10 लाख कंटेनर को संभालना है। अडानी ग्रुप देश के 13 बंदरगाह का संचालन करता है। इनमें Mundra port, Gangavaram port, Krishnapatnam port, tuna terminal, Dahej port, Hazira port, Mormugao port आदि शामिल हैं।
बॉलीवुड की अगली सुपरस्टार हो सकती हैं राजेश खन्ना की नातिन, कर सकती हैं फिल्मों में डेब्यू।
बॉलीवुड के पहले सुपरस्टार राजेश खन्ना की नातिन नाओमिका शरण को फिल्मी दुनिया की अगली सुपरस्टार माना जा रहा है। राजेश खन्ना और डिम्पल कपाड़िया की छोटी बेटी रिंकी खन्ना की पुत्री नाओमिका सोशल media पर काफी एक्टिव रहती हैं। सोशल media पर नाओमिका की तस्वीरें देखकर लोग कह रहे हैं कि वह किसी सुपरस्टार से कम नहीं है और उन्हें फिल्मों में ट्राई करना चाहिए। ऐसे में माना जा रहा है कि नाओमिका आने वाले दिनों में फिल्मों में डेब्यू कर सकती हैं। हालांकि राजेश खन्ना और डिम्पल कपाड़िया की दोनों बेटी फिल्मों में कुछ खास नाम नहीं बना पाई। उनकी बड़ी बेटी ट्विंकल खन्ना और छोटी बेटी रिंकी खन्ना ने एक्टिंग में हाथ आजमाया, लेकिन कुछ खास कमाल नहीं कर सकी।
आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे देश और दुनिया की नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए IIMT media.